तो दोस्तों आपने कभी गूगल प्लेस सो से डाउनलोड करके ये हैजज़जर्ब या टैबू शैबू खेला है तो आगर आपने खेला है तो विल इन गूड क्योंकि इस वीडियो में मैं ये एक टॉपिक है हैज़जर्ब और ये टैबू में टॉपिक है ये एक वर्ड है जो की है रुको जरा सबर करो बोला ना तक का मुक्की नहीं करने का अपरी शुरू किये ये वीडियो रुको जरा एन्यवें आई यू दोइंग एव्रीमन दिस इस एर कैप्टेन स्पीकिंग उप अन्यूवर्शी त्री एम साइनिंग इन तो दोस्तों ये जो टॉपिक है वो टैबू और एज़र वादर जो टॉपिक है वो ना तो आपके मॉम डैट बता पाएंगे ना तो आपके ये टीचर्स बता पाएंगे द्यू टू और जीजन ना तो कोई और बता पाएगा सारी और तो ये बताबाएगा स्रिफ एक इंसां से बता पाएगा वो है आपका जिम ट्रेनर क्योंकि जब आप जिम जाते हो और उनको बताते हो कि मेंसाथ यह हो रहाँ है वो भी रात में हो तो इसे हम कहते हैं यह नाइट फॉल, on a other hand, sorry, on a other language, इसे हम यह भी कहते हैं, वेट द्रीम्स, वेट द्रीम्स की डिफिनेशन परते हैं, नाइट फॉल is a natural bodily function that occur when a man ejacul while sleeping, ठीक है, it is also known as wet dream or neutral emission, नाइट फॉल is more common in young men and adolescence period, दोस्तों, young men का मतलब जो 15-16 साथ के जो teenagers होते हैं, men, उसमें यह बहुत कमन हैं, पेली चीज, डूसी चीज, जिसके यह जो नए-नए जवान होते हैं, जिसकी कच्ची-कच्ची-दारी आती है, कच्ची-कची-दारी तो वैसे मेरे को भी आती है, मेरे को हो रहे हैं, और हो रहे हैं मेरे को, ठीक है, but can occur at any point after puberty, puberty के बाद यह कभी भी हो सकते हैं, ठीक है, और it can, it is, sorry, it's a natural way for the body to relieve sexual erosion, तो यह मेरे सबन्द है कि आपकी desire complete हो रहे हैं, नहीं ऐसा कुछ में नहीं है, मेरे यह कहने का मतलब है कि आपकी तो sexual erosion है, वो रिलीव हो रहे हैं, and can happen and can happen when there is an excess amount of the what you call sperm or as a response to over stimulation, तो यह वो कारण है कि यह wet dream होते है, wet dream can occur with or without an erection, तो यह with और मतलब कभी भी हो सकते हैं, यह कह है हिंदी में बोलू तो and some men may wake up to the while sleep through it, तो यह जब भी frankly speaking यह मेरे को होते हैं और जब भी मेरे को होते हैं तो मैं जैसे humans कहते हैं, जैसे boys कहते हैं, मैं भी कहता हूँ, कि सबसे बहुते बात्रूम जाके जैक कन्दा की मेरी जो शॉच से वो खडातो नहीं हुई, तो यह था, इसके आगे मैं नहीं परस अकता, तो यह था यह बॉइस टैबू का पहला एपिसोड, दूसरा एपिसोड देखने के लिए comment करो, और you know what to do, like and subscribe की बारिश, मन को बहुत अच्छा लगता है, this is your captain of Anniversary 3am, good night.